अडानी समू को लेकर 24 जनवरी 2013 को जारी हुए हिंटनबर्ग रिशर्च रिपोर्ट और समू की कमपणी में LIC के निवेश को लेकर सरकारी वीमा कमपणी की हुई तीखी आलोशना के बावचूर LIC पर इसका कोई असर नहीं पड़ा है देश की सबसे बड़ी सरकारी वीमा कमपणी LIC ने अडानी समू की फ्लैक्शिप कमपणी अडानी इंटरप्राइसे समी चार कमपणीों में अपनी हिस्सेदारी को और बढ़ाया है जन्वरी समाज इस्तिमाही के दौराने LIC ने अडानी इंटरप्राइस के 3,57,500 शेर्स खरीदे हैं इस खरीद के साथ LIC ये हिस्सेदारी 4.2-3 फीज़ी से बढ़कर जन्वरी माज इस्तिमाही के खत्म होने पर 4.2-6 फीज़ी पर जा पहुँची है डिस्टॉक एक्सेंज के डाटा से ये जानकारी निकल कर सामने आई है इस सावधी में LIC ने अडानी ट्रास्मिशन, अडानी ग्रीन एनरजी और अडानी टोटल गैस में भी हिस्सेदारी को बढ़ाया है हाला कि इस सावधी में LIC ने अडानी पोर्ट्स और अमबूजा सिमेट्स में अपनी हिस्सेदारी को घटाने का काम किया है ACC में LIC के हिस्सेदारी में कोई बदलाव नहीं आया है हाला कि ये सपस्ट नहीं हो पाया है कि LIC में अडानी समू की कंपनियों में हिस्सेदारी 24 जन्री को हिंटन बर्ग रिपोर्ट के जारी होने के पहले खरीदा है या बाद में पता दे हिंडन बर्ग रिपोर्ट के जारी होने के बाद अठानी समू की कमपनियों में LIC का निवेश बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन गया था कॉंगेस के पूर्वद्रेक्ष राहूल गांधी समयत कई विपक्षी दलों के निताओं ने LIC की भीमा पॉलिसी के निवेशकों के पैसे से खिलवाल करने का रोब लगाया था